आज हम लोग जो चेप्टर स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पर उस चेप्टर का नाम है बच्छो फिजिक्स से है वो चेप्टर that is the light और जम लाइट के बारे में बात करते हैं तो basically light क्या चीज़ होती है कोई बताना चाहते है light क्या चीज़ होती है बच्छो raise your hand very good सब बच्छे बताना चाहते है उमां आ तुम बताओ it is a form of energy that create a sensation of shame in eyes तो बहुत बढ़िया बात बोलिये तो अच्छे बात है बहुत सारे बच्छों बच्छों कुझा आपकर करते है बिजली यह लाइट बिजली होती है अगर लाइट बिजली होती है तो electricity क्या है light is a form of energy light energy की वो form है which enables us to see any object from where it comes light कै light is a form of energy which enables us to see any object from where it comes light energy की वो form है जो हमारे को किसी भी object को देखने के लायक बनाती है उस object को जहां से light आ रही होती है अब यह मारकर आपको दिखाई तरह है एंशुल तुम्हें दिखाई तरह है विजित इसका मतलब जो light यहां पर आ रही है वो यहां भी जा रही है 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 इसको यहां पर देख पा रहे हैं तो कोई भी object हम उसको देख पाते हैं अगर वहां जहां से लाइट आ रही होती है अब देखो आप लोगों क्या बताना है यह बच्चे है बहुत बढ़िया बच्चा अब यह बताओ कि यह कितनी फिंगर्स है कितनी उगली है यह दिखाई दे रहा है अब बताओ लेकिन यह कितनी है तीन इती इस पर बताओ कितनी है फिर से तीन इस बर बताओ फिर से किए आप दो है यानि अब आपको नहीं दिखाई दे रहा है कि यहां पर टोटल कितनी फिंगर्स है पता है क्यों लाइकि यहां से लाइट आपके पास पहुंची नहीं लिए आपको नहीं बतल सकते हैं ना पीछे किनी फिंगर्स है क्यों क्यों क्योंकि लाइट यहां से पहुंची नहीं लिए हां तुझे नाम देंगे बटा दुनसरी बदाते हैं तो लाइट इस फोम ऑफ एनरजी विच आप्जेट को देखने के लायक बनाती है जहां से लाइट आरी होते हैं कि विटे तो हमारे पास अब्जेक्ट बेसिकली दो तरीके के होते हैं हमारे पास दो तरीके के object है जिसमें एक है यहाँ पर luminous objects और दूसरे हैं मेरे पास यहाँ पर नोन-luminous objects देखिए luminous objects कौन से होते हैं luminous objects और दोज objects which emit their own light जिनकी अपनी खुद की light होती है विच इमिट और ओन लाइट आरकाल luminous objects जैसे कि sun है स्टार्स है LED बल्ब है ट्यूब लाइट है candle है यह सब हमारे पास luminous objects होते हैं विच इमिट यह अपनी खुद की light करते हैं जबकि दूसरे objects होते हैं non-luminous वो सिर्फ light को reflect करते हैं और कौन सी light को जोन के ओपर गिरती है उसको वो सिर्फ क्या करते हैं आपर reflect करते हैं which only reflect the light which falls on it most light को सिर्फ क्या करते हैं वच्छो reflect करते जोन के ओपर दिखाई दे लिए हैं which reflect the light on the light which falls on it जोन के ओपर गिरिया वो हमारे पास यहां पर यहां पर क्या कर रहा है बच्चो रिख्लाइट कर रहा है उस लाइट को जो उसकी ऊबर गिर रही है बिल्कुल सही बात है हमारे पास यहां पर अब इसी के अंदर एक चीज़ उपर होती है हमारे पास जैसे बच्चे लिव्य बेन की फोटो है तो यह कौन आ यह विलीविनेस तेरे सोमेस हो जाएगी तु भी लिविनेस हो जाएगा श्रूब अब बात करते है बच्चो लाइट के नेचर के बारे में लाइट का नेचर कैसा होता है हैं बढ़िया लाइट का नेचर कैसा होता हुढ लाइट का जो नेचर होता है दुल नेचर हो ठowski का आप कैसा यानिकि यहां पर दो ओरी है जो क्यों लाइट के नेचर को स्प्रियन کرतीए है यहां देखि़े से बच्छे बाल में नोड का Grow मैं हैं यहां पर आपक हमारे पास कहलती आ इत्विक्ड विसी कोसा करें सब्सक्राइब हमार्व लेव पार्टिकल थीयोरिय। दोनों थीयोरिय। से यहाँ जो मर्जी यूज़ करें को कि अबिए इसको हम यहाँ पर पड़ेंगे हैं क्वांटम थीयोरी के नाम से इस के ओपर पूरी बुक्स भी है सब्जेंट्स भी है quantum physics के नाम से भी को quantum theory पढ़ेंगे हम लोग higher class में जाकर अभी फिलाल हमारे पास दो है एक particle theory और दूसरी हमारे पास बचोरे यहां पर wave theory